नमस्ते एवं सलाम दोस्तों, हमारा इस video में आपका स्वागत है। दोस्तों, पीछे video में आपको हमने बताया था कि मैं अगले video POSITIVETHINKING कैसे क्रिएट करें उस पर लेके आऊँगा। तो ये video है POSITIVETHINKING को लेकर, जो हर व्यक्तियों को आज की इस दौर में ज़रूरत है। चलते हैं दोस्तों video की तरफ। पहला है, स्वयं पर नियंत्रण रखें। हमने खुद भी महसूस किया है और इस विषय पर लोगों से बातें भी की हैं कि कई बार हम लोग प्रण लेते हैं कि अब कभी नकारात्मक नहीं सोचेंगे, पर कुछ समय के बाद हम लोग उस प्रण को भूल जाते हैं और हम पर से नियंत्रण हट जाता है। इसलिए दोस्तों, खुद पर नियंत्रण बनाने का अभ्यास करें। ये भी POSITIVE रहने का एक पहला सीढ़ी है। तो दूसरा है, नकारात्मक सोच वाले व्यक्ति से दूर रहे और जितना हो सके सकारात्मक सोच वाले व्यक्ति से मिले। प्रत्येक व्यक्ति के अंदर अलग-अलग विचारधाराएं होते हैं। किसी के बातों पे बहुत खुश हो जाओगे और किसी काम को करने के लिए उत्सुक हो जाओगे, तो उसी में नकारात्मक सोच वाले व्यक्ति आपको दुखी भी कर देंगे और किसी काम को लेकर वह डिमोटिवेट कर देंगे। इसलिए दोस्तों, किसी भी विषय पर चर्चा सिर्फ अनुभवी एवं सकारात्मक सोच वाले व्यक्ति से ही करें, नकारात्मक सोच वाले व्यक्ति से दूर रहें। क्योंकि आप जैसे ही किसी ऐसे लोगों से आप अपने किसी काम को लेकर पूछिएगा कि मेरे लिए अच्छा होगा या कैसा होगा, तो नकारात्मक सोच वाले व्यक्ति आपको 99% है कि आपको नकारात्मक जवाब ही देंगे। इसलिए दोस्तों, आप ऐसे व्यक्ति से दूर रहें और जितना हो सके अनुभवी और पॉजिटिव लोगों से ही मिले और अपने बारे में सिर्फ उसी से पूछें। तीसरा है ध्यान। दोस्तों, आप लोगों को यह मालूम होगा कि दुनिया में सबसे ज़्यादा तेज़ चलने वाले कोई है तो वह है मन। मन से तेज़ कुछ भी नहीं चल सकता। अपने ऊपर एकाग्रता एवं संयम लाने के लिए सबसे अच्छा माध्यम है ध्यान। ध्यान करने से एक विशेष प्रकार की ऊर्जा उत्पन्न होती है जो मन और इंसान को किसी भी परिस्थिति से लड़ने में मदद मिलती है। इसलिए दोस्तों, कम से कम 10 मिनट का ही ध्यान करने का अभ्यास करें। शुरू में आपको कुछ परेशानियां होगी, कुछ मुश्किल लगेगा, लेकिन धीरे-धीरे जब वो आदत हो जाएगा तो आपको करने में बहुत अच्छा लगेगा दोस्तों। क्योंकि ध्यान का जो मैं कह रहा हूँ, मैं अपने अनुभव से कह रहा हूँ। दोस्तों, मैंने भी ध्यान में बहुत सारा अनुभव पाया है, इसलिए ध्यान कम से कम दस मिनट से शुरू कीजिए और धीरे धीरे अपना ध्यान का टाइम बढ़ाते चलिए। चौथा है, अच्छी नींद लें। दोस्तों, अगर आप छः से आठ घंटे की नींद लेते हैं तो आप महसूस किए होंगे कि आपको आलस नहीं आता होगा और आपके अंदर एक अलग तरह की ऊर्जा उत्पन्न होती होगी जो पॉजिटिव सोचने में बहुत मदद करता है। इसलिए दोस्तों, अगर आप छः से आठ घंटा का नींद नहीं लेते हैं तो आज से ही छः से आठ घंटा का नींद लेना शुरू कर दें, क्योंकि नींद भी एक पॉजिटिव सोचने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। पांचवा है अपने मानसिक रचना में परिवर्तन। किसी भी समस्या को आप कैसे देखते हैं या आपके सोचने पर निर्भर करता है। किसी भी मुश्किल काम को आपकी सोचने की ताकत आसान कर सकता है। अगर आप उस परिस्थिति में नकारात्मक सोचते हैं तो आप परिस्थिति को और मुश्किल बना रहे हैं। इसलिए दोस्तों, सोचने की ताकत को पॉजिटिव में परिवर्तन करने की आदत डालिए, जो एक POSITIVETHINKING के लिए बहुत ही ज़रूरी है। छठा है, नेकी करे, गरीबों लोगों की मदद करे। दोस्तों, गरीब लोगों से मिलकर उन लोगों को मदद करके आपके अंदर पॉजिटिव फीलिंग आएगा। एग्जाम्पल मैं आपको बता दूं कि बड़े बुजुर्ग कहते हैं, कभी सामने देखने से इंसान के मन दुखी हो जाते हैं, इसलिए कभी पीछे अपने के नीचे लोगों को देखकर हमको महसूस होता है कि चलो मेरे पास जो है वो कितने के पास भी नहीं। इसलिए दोस्तों, गरीब लोगों से मिलिए, उनको मदद कीजिए, उनसे बातें कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। सातवां है बी थैंकफुल। दूसरे के प्रति मन में शुक्रिया का भाव लाए। कोई सामान दे तो उसे शुक्रिया बोले। आप देखे होंगे कि जब कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को कोई सामान देता है तो शुक्रिया न बोलकर क्या ज़रूरत था इस सामान लेने को, आपको नहीं लेना चाहिए था, ऐसा शब्द बोलने से सामने वाले दुखी हो जाते हैं, जो नेगेटिव का रूप ले लेते हैं। इसलिए दोस्तों, कोई भी हो, शुक्रिया का भाव प्रकट करे, ईश्वर को भी शुक्रिया कहे, क्योंकि उसने हमको बहुत कुछ दिया है, उसे शुक्रिया कहिए। शुक्रिया कहने से पॉजिटिव फीलिंग आती है। आठवां है, महान लोगों का बुक पढ़ें। दोस्तों, हम जैसा देखते हैं, जैसा बोलते हैं और जैसा पढ़ते हैं, उसी तरह की वातावरण हमारे चारों ओर विकसित होने लगती है। जब हम अच्छा बोलते, देखते और सुनते हैं तो हमारा आत्मविश्वास मजबूत होने लगती है, कोई काम करने में मदद मिलने लगता है। इसलिए दोस्तों, महान लोगों का बुक पढ़िए, आपको पॉजिटिव रखने में मदद करेगी।
नौवां है, व्यर्थ में चिंता करने से बचें। दोस्तों, बहुत से लोगों को आपने देखा होगा, शायद महसूस भी किए होंगे कि लोग भूत और भविष्य के बारे में सोच सोच कर परेशान हो जाते हैं, जो एक नेगेटिव फीलिंग क्रिएट करता है। इसलिए दोस्तों, भूत और भविष्य से बाहर निकलकर वर्तमान में रहने की आदत डालने की कोशिश करें, क्योंकि वर्तमान ही हमें पॉजिटिव फीलिंग क्रिएट कराता है। दोस्तों, अगर यह video आपको अच्छा लगे तो हमारा चैनल को लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना न भूलें। दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले video में, जब तक के लिए बाय।